दोस्तों आपको पता होगा इंस्टाग्राम पर तो ब्लू टिक मिल रहा है और वो भी छः सौ निन्यानवे रुपये पर महीने हम इंस्टाग्राम को पे करके अपने अकाउंट पर ब्लू टिक लगा सकते हैं। यानी कि हर महीने हमको छः सौ निन्यानवे रुपये खर्च करने पड़ेंगे, तब जाकर ब्लू टिक हमारे अकाउंट पर रहेगा। लेकिन अगर आप वही ब्लू टिक को फेसबुक अकाउंट पर लगाना चाहते हैं, जैसे आपकी फेसबुक प्रोफाइल है और उसमें आप ब्लू टिक लगाना चाहते हैं, तो उस ब्लू टिक को कैसे लगाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री में, वो आपको एक रुपया भी पे नहीं करना है। जो प्रोसेस है अकाउंट वेरिफिकेशन का यानी ब्लू टिक लेने का, वो प्रोसेस मैं आपको आज मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाकर सिखाने वाला हूं। बस चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो अगर आपको जरा सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो अब मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाकर सिखाता हूँ कि ब्लू टिक कैसे लेते हैं फेसबुक प्रोफाइल के लिए, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो यहाँ पर आपको मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन दिख रही होगी सामने। सबसे पहले फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और आपका उसी अकाउंट को लॉगिन कर लेना जिस अकाउंट पर आप ब्लू टिक लगाना चाहते हैं। जैसे मेरा अकाउंट यहाँ पर है। अब क्या करना है आपको, आपका अकाउंट यहाँ पर शो हो रहा है। अब आपको ऊपर ही ऊपर राइट ऑफ कॉर्नर में थ्री लाइन्स मिलेंगी, इन थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है। थ्री लाइन्स पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा हेल्प एंड सपोर्ट का, इस पर आपको क्लिक करना है। हेल्प एंड सपोर्ट पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर ही ऊपर एक ऑप्शन दिखेगा हेल्प सेंटर का, हेल्प सेंटर पर आपको क्लिक करना है। हेल्प सेंटर पर क्लिक करने के बाद आप आ जाएंगे फेसबुक के हेल्प सेंटर में। यहाँ पर आपको ऊपर सर्च बार दिखेगा, सर्च बार में आपको टाइप कर देना है यहाँ पर ब्लू बैज, ब्लू बैज लिख देते हैं। यानी कि यही ब्लू बैज है जिसको हम ब्लू टिक बोल रहे हैं, जो ऐसे करके ब्लू टिक हमारे अकाउंट में यूजर नेम के सामने लग जाता है, उसको हम ब्लू बैज बोलते हैं फेसबुक में। तो यहाँ पर आपने ब्लू बैज लिख दिया। अब आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन दिखेगा ब्लू बैज का, ऑटोमेटिक यहाँ पर आ गया है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ऊपर ही ऊपर आपको ऑप्शन दिखेगा request a verified badge on Facebook, यानी कि हमको एक रिक्वेस्ट देनी है फेसबुक पर वेरीफाइड बैज लेने के लिए। इस पर आपको क्लिक कर देना है ऊपर ही ऊपर वाले ऑप्शन पर। इस पर क्लिक किया, अब आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। यहाँ पर ऊपर शो हो रहा है, देख सकते हैं the verified Baij, जहाँ पर ब्लू टिक ये ब्लू बैज बना हुआ भी आ रहा है। आप देख सकते हैं, जिनको नहीं पता कि ब्लू बैज क्या होता है वो देख लेना, यहाँ पर ब्लू बैज इस तरह का होता है, इस तरह का आपके अकाउंट के सामने लग जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर नीचे आते आते यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा वेरीफाई your profile और पेज, इसमें भी थोड़ा सा नीचे देखना है। यहाँ पर आपको एक ब्लू कलर में ऑप्शन दिखेगा फिल आउट this form, यानी कि you can fill out this form का ऑप्शन है जो ब्लू कलर में शो हो रहा है, फिल आउट this form, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक किया तो हमारे सामने एक फॉर्म खुलकर आ जाएगा, उसको हमको फिल करना है जो फेसबुक वेरीफाई करेगा हमारे अकाउंट को। तो यहाँ पर वो फॉर्म किस तरह का है देख लेते हैं। तो यहाँ पर लिख रहा है वेरीफाई your page और प्रोफाइल, यानी कि हम अपनी प्रोफाइल को भी वेरीफाई करवा सकते हैं और पेज को भी वो वेरीफाई करवा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ऊपर ही ऊपर दिखेगा what are you verifying. तो यहाँ पर पहले सबसे पहले सेलेक्ट कर लेना है कि आप अपने पेज को वेरीफाइड करवाना चाहते हैं या फिर प्रोफाइल को। तो हमारे जैसे प्रोफाइल है, प्रोफाइल को कर लेते, कर लेते हैं। अगर आपका पेज हो तो पेज को सेलेक्ट कर लेना। तो अब आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा प्रोफाइल लिंक का, यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल का लिंक डाल देना है। पहले अपनी फेसबुक प्रोफाइल का लिंक कॉपी कर लेना, यहाँ पर लिंक डाल देना है। नीचे ऑप्शन है कंफर्म ऑथेंटिसिटी, यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट टाइप का ऑप्शन दिखेगा जिसमें ड्राइविंग लाइसेंस, इस पर क्लिक करना है। तो आपको ये ऑप्शन है, तो आपको जैसे ड्राइविंग लाइसेंस है, passport, national identification card, tax filing, recent utility bill, article of incorporation, इनमें से कोई सा भी डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ड्राइविंग लाइसेंस मैंने सेलेक्ट किया, तो अब आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करके ड्राइविंग लाइसेंस की फ़ोटो भी यहाँ पर डाल देनी है। वो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है जिसको आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया। अब आप यहाँ पर कैटेगरी चूज कर लेनी है। कैटेगरी पर आपको सेलेक्ट कर लेना है आपकी प्रोफाइल किस कैटेगरी पर है। जैसे आप कोई वीडियो वगैरह रील्स वगैरह डालते हैं तो आपको यहाँ पर डिजिटल क्रिएटर, ब्लॉगर, इन्फ्लुएंसर ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा कंट्री रीजन का, आपको अपनी कंट्री लिख देनी है। जैसे मैं कंट्री मैं इंडिया से हूँ तो इंडिया लिख देना है, यहाँ पर इंडिया लिखा। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा नीचे ऑडियंस का, जो ऑप्शनल है। ऑडियंस का मतलब describe the people who follow you page और profile, include who they are, what they are interested in and why they follow you. अपनी ऑडियंस के बारे में लिखना है कि आपकी ऑडियंस कितनी है और वो आपको क्यों फॉलो करती है, मतलब आप अपने बारे में लिख सकते हैं। तो पब्लिक आपको क्यों पसंद करती है, कहाँ पर आप फेमस हैं, अपने हिसाब से यहाँ पर लिख देना। आपकी ऑडियंस कितनी है, कहाँ पर आप कहाँ पर आपको फॉलो करती है, ये सब अपनी ऑडियंस के बारे में लिख देना है। और नीचे ऑप्शन है यहाँ पर आल्सो नोन एज की list all the names the person और ऑर्गेनाइजेशन your page और प्रोफाइल रिप्रेजेंट is known by. तो यहाँ पर ये लिखना है कि जैसे आप तो एक फेमस हैं, जैसे मैं फेमस हूँ तो मैं कैसे फेमस हूँ। जैसे मेरा एक चैनल है Rahul Technical 6M के नाम से, तो मैं मेरे चैनल का नाम यहाँ पर लिखूंगा कि भाई मैं मेरे चैनल की वजह से फेमस हूँ। तो आप जैसे अगर कहीं पर यूट्यूब की वजह से फेमस है फिर या फेसबुक की वजह से, कोई और अदर सोशल मीडिया की प्लेटफॉर्म है जिसमें पब्लिक आपको कोई दूसरे नाम से जानती है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, आपका कोई चैनल है, कोई अकाउंट है या फिर कोई बिजनेस का ब्रांड है, उसका नाम आपको यहाँ पर लिख देना कि पब्लिक आपको और दूसरे तरीके से कैसे जानती है। और नीचे आपको यहाँ पर पांच लिंक दिखेंगे, इनमें आपको उन सोशल मीडिया के किसी भी अकाउंट के मतलब लिंक डाल देना है। कोई वीडियो है जो आपकी वायरल गई है, कोई प्रोफाइल है, कोई अदर अकाउंट है आपका कि पब्लिक आपको क्यों पसंद करती है, मतलब आप कहाँ पर फेमस हुए हैं, उनके लिंक आपको यहाँ पर डाल देने हैं। लिंक डालने के बाद आपको सेंड पर क्लिक कर देना है। सेंड पर क्लिक करते ही ये फॉर्म पहुंच जाएगा फेसबुक टीम के पास। वो आपके अकाउंट का रिव्यू करेगी, इस फॉर्म का सभी जगह चेक करेगी। आप सचमुच अगर वेरीफाइड करने के लिए मतलब एक तरह से एलिजिबल होंगे तो फेसबुक आपको ब्लू टिक दे देगी फ्री में, इसका कोई पैसा भी नहीं लगेगा। फेसबुक आपको आसानी से ब्लू टिक दे देगी। आपको मतलब एक तरह से जो छः सौ निन्यानवे रुपये इंस्टाग्राम पर देने पड़ रहे हैं, फेसबुक पर भी देने पड़ेंगे, तो ऐसा ब्लू टिक आपको नहीं मिलेगा। ये अगर वेरीफाई हो गया ना, आप एक तरह सचमुच फेमस हैं, पब्लिक फिगर है, तो आपको ऑडियंस के हिसाब से मतलब फेसबुक आपको ऑटोमेटिक मतलब खुद ही ब्लू बैज दे देगी, आपको परचेज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये फॉर्म फिल करने का मैंने तरीका बता दिया, आपको इस तरह से फिल कर देना है। और कोई प्रॉब्लम आए तो comment कर देना, मैं comment में सभी का रिप्लाई देता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।